Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज हम बात करेंगे एक स्टॉक के बारे में जो कि swingtrade के लिए एक बढ़िया सा लेवल पे अभी चल रहा है। तो उस स्टॉक के बारे में मैं आपको ज़रूर अभी बताना चाहूँगा। तो उसका एनालिसिस करने से पहले फ्रेंड्स, आप लोग का जो भी कमेंट्स था, काफ़ी कमेंट्स था, जो भी हमारा रेगुलर व्यूअर है उनका मन में हमेशा एक चीज़ था कि कैसे हम ट्रेडिंग का जर्नल को कैसे हम सेट करके रखेंगे कि हमें कैसे पता चलेगा कि कितना परसेंट प्रॉफिट हो रहा है, हमारा इन्वेस्टमेंट कैसा हो, कैसे हमें करना है, कैसे एक एक्सेल शीट में बराबर ट्रैकिंग करना है। तो उसके लिए आप सबको आसान करने के लिए मैंने एक वीडियो भी बना लिया हूँ। फ्रेंड्स, ये वीडियो को ज़रूर आप चेकआउट कर लीजिए, एक बार बढ़िया सा समझ लीजिए वीडियो को। जो भी आपका ट्रेडिंग का जर्नी, जो भी swingtrade करेंगे या तो इन्वेस्टमेंट का जर्नी है, बहुत आसान हो जाएगा आपको, क्योंकि ये एक्सेल शीट में कैसे हम मेंटेन करके चलेंगे, कितना परसेंटेज का प्रॉफिट आता है, वो सब चीज़ यहाँ से ना आप बढ़िया से मेंटेन करके चल सकते हैं। आपको एक बढ़िया सा पिक्चर पता चल जाएगा कि आपका कितना परसेंटेज प्रॉफिट आ रहा है स्टॉक मार्केट से, ठीक है। और डेली भी डेली आप अगर देखेंगे ना, यहाँ से आपको रेगुलरली ट्रैक करते रहेंगे आपका इन्वेस्टमेंट वैल्यू कितना है। हर एक मंथ्स में आप इसको अपडेट करते रहेंगे, हर एक हर एक पेज अलग अलग करके, अलग अलग शीट करके एवरी मंथ भी आप एडिट करके चल सकते हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से ज़रूर एडिट कर लीजिए। मैंने आप, आपको एक ओवरऑल एक बताया कि इस हिसाब से कर सकते हैं, क्योंकि बहुत बार आपका हमारा जो रेगुलरली व्यूअर है, जैसे कि चंचल जी हुए, मयूर जी हुए, इन लोग बारम्बार बार बार मतलब पूछते हैं कि कैसा हम एक बढ़िया सा सेटअप बना के चलें जैसे कि हमें ट्रैकिंग करने में आसान रहेगा। ये तो हमेशा हमारा चैनल पे बहुत दिन से जुड़े हुए हैं, तो इनका एक कमेंट्स था, तो मुझे भी बहुत अच्छा लगा। जो भी जो कोई सवाल होता है मन में, जो आप क्लियरली पूछते हैं, तो वो भी बहुत खुशी होता है उसका आंसर देने में। तो ये वीडियो ज़रूर देख लीजिए, आपको एक बढ़िया सा नॉलेज मिलेगा, ठीक है। और इसके साथ में जो भी नया सब्सक्राइबर जुड़े हुए हैं, आप सबको मैं ज़रूर बार एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप एक बार देख लीजिए। अगर आपको पसंद आता है तो फिर देखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर पसंद नहीं आता तो इग्नोर कर दीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है। आपको कोई जोर ज़बरदस्ती मैं नहीं कर रहा हूँ कि पेड कोर्स नहीं भेज रहा हूँ कि आप इसको कीजिए इसको कीजिए। ये जो प्ले सेक्शन है तो इस पर एक बार ज़रूर विजिट कीजिए, क्योंकि अगर विजिट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कौन सा, कैसे हम स्टॉक को रेडी, मतलब कैसे स्टॉक सिलेक्शन करते हैं, ठीक है, और कैसे चार्ट पैटर्न रीड करते हैं, कैसे मूविंग एवरेज सेट करते हैं, कैसे आर एस आई सेट करते हैं, ठीक है, कैसे कैंडल स्टिक पैटर्न को स्टडी करते हैं, ट्रेडिंग व्यू कैसे ओपन करते हैं, ये सब चीज़ यहाँ से आप सीख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये ज़रूर सीख लीजिए, आपको आगे आने वाले टाइम पे आपको बहुत आसान हो जाएगा। अभी चलिए स्टार्ट करते हैं, स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं। बहुत टाइम हमने इस चीज़ पे बताया आपको, आपको भी बोर लग रहा होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, स्टॉक के ऊपर डायरेक्टली आ जाते हैं, जो कि Johnson controls hitachi के बारे में हम बात करेंगे।
फ्रेंड्स आज भी आज भी ये जो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था जंक्शन कंट्रोल पे मैंने अभी पोजीशन बनाया हूँ, जो कि मेरे पास में करूर वैश्य बैंक था, मैंने उसमें टारगेट अचीव हुआ तो उसी बेस पे वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करके इस स्टॉक में मैंने पोजीशन बनाया। उसका पीछे का रीजन भी मैं आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स ये स्टॉक का एक बार चार्ट पैटर्न देख लेते हैं, ये स्टॉक कैसा चार्ट पैटर्न और कैसा हमें रिटर्न दिया है। पहले एक बार चार्ट पैटर्न देख के फिर बात करते हैं कि ये स्टॉक में क्या आगे पोटेंशियल है कि नहीं। देखिए फ्रेंड्स, ये इसका चार्ट पैटर्न है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए दो हज़ार तेरह में इसका वैल्यू कितना था, एक सौ छियालीस रुपये का था। उसके बाद में एक साल के अंदर में, एक दो साल के अंदर में यहाँ पे देखिए सत्रह सौ रुपये तक जा चुका था। तो मतलब एक साल के अंदर ये स्टॉक ने कैसा परफॉर्मेंस दिया था, क्योंकि कोई भी स्टॉक में हम एंट्री करते हैं उसका पास्ट परफॉर्मेंस तो जरूर चेक करेंगे ना, क्योंकि ऐसा तो नहीं कि इमीडिएटली हम कोई भी स्टॉक में जरूर एंट्री ले लेंगे, ऐसा तो बिल्कुल नहीं। फोर्टीन टाइम्स रिटर्न दिया था, कितना दिन में, टू ईयर में, टू ईयर में फोर्टीन टाइम्स रिटर्न दिया है ये स्टॉक। तो ये क्या लगता है आपको, ये स्टॉक परफॉर्म नहीं करेगा? इसका ट्रेंड एक बार देख लीजिए, इसका जो ट्रेंड है अप ट्रेंड स्टॉक है। ऐसा तो नहीं कि हमने कोई डाउन ट्रेंड स्टॉक में एंट्री लिया है, बिल्कुल अप ट्रेंड स्टॉक है, एक multibagger स्टॉक है। और दूसरा चीज़ मैं बताऊंगा, ये जो स्टॉक है ना, ये एक मल्टीनेशनल कंपनी है, क्योंकि ये जो जंक्शन हिटाची कंट्रोल है, Johnson controls hitachi है, एक मल्टीनेशनल कंपनी है। इनका जो कारोबार चलता है मिडिल ईस्ट में ज़्यादातर चलता है। मैं इसी फील्ड में जुड़ा हुआ हूँ, एच वी ए सी के फील्ड में, मुझे मालूम है। तो इनका जो प्रोडक्ट होता है ना, आप अगर जाएंगे किसी भी मॉल वगैरह में तो यहाँ पे देखेंगे एयर कंडीशनिंग जो कूलिंग सिस्टम लगता है पूरा जंक्शन हिटाची कंट्रोल का पूरा ही लगता है। वहाँ पे एच वी ए सी से लेके सेंट्रलाइज ए सी से लेके सब कुछ मतलब इन्हीं का ही प्रोडक्ट होता है, ठीक है। एक बढ़िया सा कंपनी है। इसमें अगर देखेंगे आप दुबई से लेके कतर से लेके ओमान, पूरा मिडिल ईस्ट कंट्री में इनका ही प्रोडक्ट अभी यूज होता है। जहाँ पे मॉल वगैरह रहा, जहाँ पे मॉल बनेगा, कंस्ट्रक्शन बनेगा, ऑफिस बनेगा, ये सारे जगह में इनका ही काम होता है। अगर आप इंडिया में भी देखेंगे, इंडिया में भी जंक्शन कंट्रोल का भी काम चलता है। हर एक जगह में, हर एक कंट्री में यहाँ पे इनका काम चलता है। ऐसा नहीं कि कंपनी बंद हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा कंपनी हम सिलेक्ट करेंगे जो कि इनका ट्रैक रिकॉर्ड भी परफेक्ट रहेगा और एक सेल्स में भी बढ़िया सा ग्रोथ रहेगा। ऐसा ही कंपनी हम सिलेक्ट करेंगे जहाँ पे हमें प्रॉफिट मिल सकता है। यहाँ पे आपने देख लिया जो कि वन मंथ्स का चार्ट है। अगर इस इसका अगर वन डे का हम चार्ट देखते हैं, वन डे का चार्ट पे क्या नजर आता है, मैं आपको उस चीज़ के बारे में भी ज़रूर बताना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए, हम अभी वन डे का चार्ट पे आ चुके हैं। अगर आप देखेंगे स्टॉक में काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लास्ट में देखिए कितना दिन से एक रेंज पे चल रहा है। अगर आप देखेंगे यही स्टॉक यहाँ पे यहाँ पे जब यहाँ पे इतना बड़ा सा फॉल आया था, यहाँ पे ऑल टाइम हाई अगर देखेंगे यहाँ पे थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड से लेके ये stock three thousand five hundred से लेके यहाँ तक आ चुका था, ठीक है, टू थाउजेंड तक आ चुका था। उसके बाद में फिर एक बार रिवर्सल लिया था, फिर यहाँ पे उनतीस सौ का लेवल से फिर नीचे आया है। तो मैं इसी हिसाब से एंट्री किया हूँ इसी स्टॉक में, क्योंकि यहाँ पे एक बढ़िया सा रेजिस्टेंस लग रहा है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे यहाँ पे एक बहुत बार रेजिस्टेंस लिया है, टू टाइम्स रेजिस्टेंस लिया है। मैंने जिस हिसाब से यहाँ पे बॉटम का लेवल भी यहाँ पे पता चल चुका है। देखिए यहाँ पे कितना बार स्टॉक ने सपोर्ट लिया है, तो इसी सपोर्ट के हिसाब से यहाँ पे एक बॉटम बन चुका है। देखिए स्टॉक कितना बार यहाँ पे सपोर्ट लिया है, यहाँ पे भी दो बार सपोर्ट लिया, यहाँ पे भी लिया, यहाँ पे भी लिया और यहाँ पे भी लिया, ठीक है, यहाँ पे भी लिया। तो इस हिसाब से यहाँ पे मैं एंट्री किया हूँ और मेरा जो टारगेट प्राइस है तो यहाँ पे ये रेजिस्टेंस तक अगर जाऊँगा तो इस हिसाब से मुझे कितना परसेंटेज का प्रॉफिट मिलता है वो एक बार देख लीजिए। यहाँ पे एक थर्टी फाइव परसेंटेज का प्रॉफिट मिल सकता है। ये ज़्यादा दिन भी नहीं लगेगा फ्रेंड्स, ये मुझे लगता है सिक्स मंथ्स में कवर हो सकता है। अगर सिक्स मंथ्स में नहीं भी हुआ इन केस तो फिर भी हम होल्ड करके चलेंगे वन ईयर तक, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारा थर्टी परसेंट गेन का जो हमेशा हम अपना स्टॉक के बारे में बताते हैं, जो डिस्कशन करते हैं, हमारा हमारा पर्सपेक्टिव रहता है थर्टी परसेंट कैसे हम एक स्टॉक से गेन लेंगे जो कि एक साल के बीच में। तो ऐसा मुझे लगता है ये स्टॉक में हमें सिक्स टू एट मंथ्स में अच्छा सा गेन मिल सकता है। अगर नहीं भी मिला, अगर होल्ड करना पड़ जाए तो फिर फिर भी हम होल्ड करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वन ईयर्स का पीरियड में हमें ये जरूर ये स्टॉक में अचीव हो सकता है, उससे पहले हो जाएगा, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। बढ़िया सा ग्रोथ यहाँ पे नजर आएगा। देखिए यहाँ पे इसका कंपनी का एक, एक बार पैरामीटर चेक कर लेते हैं। Five thousand six hundred crore का जो मार्केट कैप है। अगर कंपनी का आर ओ सी देखेंगे यहाँ पे फाइव पॉइंट नाइन है, पी देखिए वन जीरो नाइन है, वन जीरो थ्री है। अगर डेट देखेंगे debt free company, almost debt free company है, zero point one two debt है। अगर ऑल टाइम हाई देखेंगे three thousand four hundred eighty four का, अगर करंट प्राइस पे देखेंगे टू जीरो डबल सेवन है। तो इस हिसाब से प्रमोटर प्लेस देखेंगे तो थर्टी टू परसेंटेज का। आप बोलेंगे कि प्रमोटर प्लेस तो आप बोलते हो बिलो टेन अगर रहेगा तो एंट्री लेंगे, नहीं तो नहीं लेंगे। ये कुछ स्पेशल केस है फ्रेंड्स, इसीलिए चार्ट पैटर्न से मुझे ऐसा लगा, ऐसा नज़र लग रहा है कि हम इस स्टॉक में कैलकुलेटिव रिस्क लेके अच्छा सा गेन ले सकते हैं, क्योंकि मैं ऐसा नहीं कि पूरा इन्वेस्टमेंट इसी स्टॉक में कर रहा हूँ। इस स्टॉक में मैं कुछ थ्री परसेंट तक इन्वेस्टमेंट करूँगा। तो इस हिसाब से यहाँ पे देख लीजिए कंपनी का क्या काम है। Johnson Control Hitachi air conditioning in engaged in business of manufacturing, selling and trading Hitachi brand of air conditioning, refrigerator, chiller and V R V system and providing designing and developing service of group of designing और support development, improvement and feature of existing air conditioning system. इनका जो भी प्रोडक्ट है पूरा एयर कंडीशनिंग का डिजाइनिंग भी करते हैं, एच वी ए सी इंस्टॉलेशन करते हैं, पूरा एच वी ए सी का काम Johnson control hitachi का होता है। जैसे कि ब्लू स्टार है, Johnson controls hitachi है, सब एच वी ए सी का लीडर है, जैसे कि वोल्टास है, इस हिसाब से।
अगर इसी कंपनी में अगर हम देखते हैं यहाँ पे अभी देखिए तीन सौ सत्तानवे करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ है। पिछला अगर सितंबर में देखेंगे तीन सौ दस करोड़ का सेल्स था। सेल्स में तो इंप्रूवमेंट दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे अगर हम प्रॉफिट देखेंगे, प्रॉफिट में थोड़ा सा नेगेटिव आया है। तो अभी ये जो नेगेटिव है ये इसको हम इतना अगर प्रायोरिटी देंगे तो ऐसा swingtrade नहीं कर सकते। मैं क्यों बोल रहा हूँ, किसी भी क्वार्टर में नेगेटिव आ सकता है रिजल्ट, क्योंकि यहाँ पे इस हिसाब से खर्चा भी बढ़ता है, साइक्लिकल बिजनेस भी है। तो अभी कोरोना भी चल रहा है, काफ़ी टाइम पे मॉल्स वगैरह बंद है, तो यहाँ पे बिजनेस इतना ये नहीं हो पा रहा है। अभी कोरोना में बिजनेस वगैरह भी इम्पैक्ट हुआ है ना, मॉल वगैरह काफ़ी बंद रहा है दुबई वगैरह में, हर एक जगह में, तो यहाँ पे काम में भी थोड़ा सा इफेक्ट पड़ा है। तो इसीलिए तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं नेट प्रॉफिट में minus nine percent nine crore का माइनस है, लेकिन यहाँ पे तो काम किया है ना, तीन सौ सत्तानवे करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ है, ऐसा नहीं कि सेल्स डाउन हो रहा है, सेल्स तो हुआ है ना। तो अगर हम इस हिसाब से अगर प्रॉफिट देखते हैं लास्ट चार क्वार्टर का पचपन करोड़ का प्रॉफिट भी है, ठीक है। तो अगर हम बैलेंस शीट में जाके देखते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं, रिजर्व भी है सिक्स सेवेंटी फाइव का रिजर्व रिजर्व है। बोरोइंग अगर देखते हैं ओनली इक्यासी करोड़ का बोरोइंग है। अगर यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग देखते हैं, promoter holding seventy five percentage है फ्रेंड्स, पिचहत्तर परसेंट का जो भी है, जो seventy four point two five percent का प्रमोटर का होल्डिंग है। डी I का होल्डिंग देख लीजिए तो कि थर्टीन परसेंटेज का डी I के पास में होल्डिंग है। अगर पब्लिक के पास में देखते हैं तो, तो ओनली इलेवन परसेंटेज का होल्डिंग है। तो इसी हिसाब से जब सेवेंटी फोर परसेंटेज का यहाँ पे होल्डिंग है तो यहाँ से प्रमोटर कितना कितना परसेंटेज प्लेज रखा है, जो कि थर्टी टू परसेंटेज का प्रमोटर का प्लेजिंग है। तो इसीलिए इतना ज़्यादा हमें मतलब इसमें इतना ज़्यादा ये लेने की प्रॉब्लम नहीं है। इसमें कैलकुलेटिव रिस्क लेके हम थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, अच्छा सा गेन हमें मिल सकता है, क्योंकि कंपनी है Johnson controls hitachi है, मल्टीनेशनल कंपनी है, इसके ऊपर हमें बिल्कुल शक भी नहीं होना चाहिए। ये ट्रैक रिकॉर्ड प्रूफ है। अगर हम देखते हैं ना इसका चार्ट पैटर्न, चार्ट पैटर्न देखिए ना, चार्ट पैटर्न से आपको पता चल रहा है ना। तो इसीलिए मेरे हिसाब से मैंने इसी लेवल पे बिल्कुल बाई करके चलाऊंगी, जो कि टू जीरो एट नाइन ऐसा कुछ लेवल था। आज मैंने आपको सुबह स्क्रीनशॉट भी दिखाया था, उसका वीडियो भी यहाँ पे मैं आई बटन में दे दूंगा, आप देख सकते हैं। यहाँ से अगर आप बाई करके चलेंगे यहाँ पे थर्टी सिक्स परसेंटेज का गेन आपको इजीली मिल सकता है, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स कोई भी स्टॉक में आप बाई कर रहे हैं खुद का एनालिसिस जरूर कर लीजिए, खुद का एनालिसिस का बेस पे बाई कीजिए, मेरा कहने पे बिल्कुल बाई मत कीजिए, क्योंकि जब लॉस होगा ना तो आपको होगा, अगर प्रॉफिट भी होगा तो आपको होगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ आप कैलकुलेटिव रिस्क लेके आप इन्वेस्टमेंट कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। swingtrade में अच्छा सा गेन ले सकते हैं, लेकिन कैलकुलेटिव रिस्क लेना जरूरी है। कोई एक स्टॉक में ओवर डाइवर्स ओवर वेट नहीं रखने का, ठीक है। कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं मैक्सिमम फाइव परसेंट इन्वेस्टमेंट कीजिए एक ही स्टॉक में, ठीक है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो से आपको थोड़ा सा भी फायदा होता है, अगर एक वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो है मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे देता हूँ, वहाँ से जाके आप जरूर विजिट कीजिए। वीडियो देख के थोड़ा सा अपना स्किल इंप्रूवमेंट करके स्टॉक मार्केट से थर्टी फोर्टी परसेंट ईजिली आप ले सकते हैं वन ईयर में, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपका पोर्टफोलियो ढाई से तीन साल से डबल हो ही जाएगा, मैं आपको इतना भरोसा दे रहा हूँ, लेकिन आप उसी हिसाब से ट्रैक कीजिए, अच्छे से स्टॉक में पोजीशन बनाइए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में जो भी वीडियो है एक बार देख लीजिए, आपका फंडामेंटल पूरा स्ट्रांग हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर आप बिगनर है तो, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।